आज हमारे घर में देखो कौन घुस गया यार, इनको देख के तो ना सबकी फट जाती है और ये निकलने का नाम ही नहीं रहता, इतना डर का माहौल था ना कि क्या ही बताओ। तो सुबह सुबह मैं और राहुल तैयार होके झोला उठा के चले गए थे सब्जी मंडी सब्जी लेने के लिए, क्योंकि घर में ना थोड़ी भी सब्जियाँ नहीं थी, सारी सब्जी खत्म हो गई थी। बहुत दिनों के बाद बढ़िया सी धूप मिल रही थी यार, बारिश के बाद धूप मिलती है ना तो मजा ही आ जाता है। मैंने सबसे पहले नारियल पानी पिया, क्योंकि सुबह सुबह है ना मुझे कुछ खाना पीना रहता ही है, ऐसा मेरे डॉक्टर ने मुझे बोला है। एक नारियल पानी पीने के बाद चार पांच नारियल पानी हमने पार्सल भी ले लिया mummy और पापा के लिए। और फिर है ना मैंने बहुत सारी सब्जियां भी जाके ले ली सब्जी मंडी से। अब मैं ना यहाँ पे एक दो किलो नहीं ढाई ढाई किलो सारी सब्जियां ले ली हूँ, क्योंकि बार बार मंडी आना पॉसिबल होता नहीं और टाइम भी नहीं मिलता। और आते वक्त है मुझे ना मेरा फेवरेट वेज पफ दिख गया, तो मैंने सोचा ये तो मन कर रहा था इतना खाने को, मैंने ले लिया। सोचती हूँ पूरा खा लूंगी लेकिन खा ही नहीं पाती, तो राहुल को ये फिनिश करना पड़ता है पीछे से। और मैंने थोड़ा बहुत खाने के बाद ये पूरा का पूरा राहुल को ही दे दिया, क्योंकि मेरा तो पेट ही भर गया। घर आके देखा तो रोहन अपना कुछ पौधों में कर रहा था, नए नए पौधे लगा रहा था, उसमें मट्टियाँ क्लीन कर रहा था, पानी वगैरह डाल रहा था। और mummy और पापा यहाँ पे मस्त बैठ के आराम कर रहे थे। और इतनी सारी सब्जियां लेके हम लोग सब अंदर रखने लगे। फिर पापा के लिए मैंने नारियल पानी निकाला, उनको ला के दिया। पापा बोले कि पहले mummy को दे दो, mummy बोलती है पापा को दे दो, और ये दोनों का चलता ही रहता है। फिर दोपहर में मेरा खाने का कुछ मन नहीं करा, तो मैंने एक बस आइसक्रीम खाया। और खाना तो बिल्कुल मेरे से खाने के लिए हो रहा ही नहीं है, पता नहीं क्या होते जा रहा है। और फिर उसके बाद मैं ना mummy ने बोला कि घर में घुस गया इतना बड़ा चूहा। हम लोग को तो वैसे mummy की बात पे भरोसा नहीं था, लेकिन mummy बोली नहीं मैंने देखा है अपनी आंखों से, घुसा है, मेरे को आवाज आ रही है। लेकिन ये लोग बोले mummy आपका वहम होगा, ऐसा कुछ नहीं है। बहुत जगह ढूंढा, बेड के नीचे, सोफे के नीचे, फ्रिज के नीचे तक जाके ढूंढ लिया, सब कुछ हिला मिला के देख लिया, लेकिन कहीं पे मिला नहीं। तो सबको लग रहा था कि ये mummy का वहम ही है। फिर जैसे दोपहर हुई, पापा को एक और नारियल पानी दिया खोल के, तो पापा पी रहे थे और मैं भी यहाँ पे अपना नारियल पानी पी रही थी। और बहुत सारे फ्रूट्स वगैरह लाए थे, तो वो सब काट पीट के हम लोग खा पी रहे थे। उतने में ना मैं अपने बेडरूम में गई और मुझे ऐसा लगा कि मेरे बेडरूम में चूहा घुस गया। तो मैंने राहुल को बुलाया फटाफट, मैंने बोला यार यहाँ पे ना आवाज़ आ रही है। तो राहुल बोल रहा था यार तुम लोगों का वहम है, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन गाइस सच बता रही हूँ, यहाँ पे चूहा था। मुझे इतनी तेज़ आवाज़ आ रही थी ना, और मेरे को बहुत डर लगता है, मतलब किसको डर नहीं लगता है यार। राहुल को खुद को भी डर ही लग रहा था, इसलिए धीरे धीरे सब निकाल के देख रहा था। एक कबर्ड में सारा सामान बाहर निकाल दिया, यहाँ पे तो दिखा नहीं। फिर हमने बोला चलो इस बाजू वाले में देखते हैं। जैसे ही इस बाजू वाला राहुल ने चीजें निकालने चालू की ना, फटाक से डर के पीछे आ गया, क्योंकि यहीं पे बैठे थे महाराज एकदम छुप छुपा के और आवाज भी नहीं करते। इनको भी पता चल जाता है कि अब इनके पीछे लगे और इनको यहाँ से बाहर निकलना ही पड़ेगा। तो यहाँ पे ना यहाँ पे जाकर छुप गए थे और ना एकदम शांति में बैठे रहते। आप लोगों को अगर नहीं पता है तो बता दूं यार, एक बार ऐसा सीन हो गया था ना हमारे घर में कि हमारी एसी के पीछे ना पूरा पांच छह मोटे मोटे चूहे घुस गए थे और पूरा दो तीन महीना हमको परेशान किए थे और घर से निकलने का नाम ही नहीं ले रहे थे। फिर सारा जगह ना हम लोगों ने कवर कर दिया जहाँ पे से चूहे का अंदाजा हो सकता है कि वो वहाँ पे घुस सकता है और वहां से निकलना बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। तब ढक के फिर राहुल ने धीरे धीरे सारा सामान हटाया और कोशिश किया कि कैसे भी करके ना महाराज जी बाहर ही निकल जाए तो सही है यार, क्योंकि है ना हम लोग देखो किसी को हर्ट नहीं करना चाहते और वो आराम से निकल जाए तो बहुत बेहतर होता है, लेकिन वो लोग निकलते ही नहीं, बैठे ही रहते हैं एक जगह जगह पर। आप लोग के साथ भी ऐसे होता है ना, फिर जैसे राहुल ने ना ये वाली थैली हटाई ना, चूहा बाहर आया, बाहर भी नहीं आने का नाम ले रहा था और बहुत डर लग रहा था। ये देखो बाहर आके ना ऐसे भागा और अंदर दूसरी तरफ़ घुस रहा था। अच्छा हो कि हम लोग ने वहाँ पे ना सारा तकिया वकिया लगाया था तो उसके वजह से ना वो कहीं भी घुस नहीं पाया यार। मेरे को तो बहुत ज़्यादा डर लगता है, अगर मुझे पता चल जाए ना कि यहाँ पे ये चीज़ है, कोई भी हो, कोई भी चीज़ हो ना, बहुत ज़्यादा डर लगता है। तो देखो यहाँ पे ना बाहर से पापा भी वीडियो ले रहे थे क्योंकि ये इतना फनी हुआ है और हमारे साथ तो बहुत होता है कि बहुत बारी हमारे घर पे ना महाराज घुस ही जाते हैं। आप लोग के साथ भी ऐसा होता है क्या? फिर फटाक से ना इसको पूरा बाहर निकाला, मतलब उनको भी लगे नहीं और हम लोगों को भी ना प्रॉब्लम नहीं हो, क्योंकि एक बार पता चल जाए ना कि ऐसी सब चीज़ हुई है फिर नींद ही नहीं आती है रात भर। फाइनली घर से बाहर गए तो हम लोगों का सबके मन का जो डर का माहौल था ना वो हल्का हुआ, क्योंकि हम लोग नहीं चाहते ना किसी को हर्ट हो। और फाइनली बाहर निकाल के फिर mummy आके बोलने लगी कि मैं बोल रही थी है है तुम लोग मेरा बिलीव ही नहीं करते। आप लोग के साथ कभी ऐसे किस्से कहानियाँ हुई है तो ज़रूर बताना। चलो मिलती हूँ अगले वीडियो में, बाय बाय।